हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आज हम सभी आपके इंग्लिश डैफोडिल बुक का unit three B where the mind is without fear जो लिखा गया है Rabindranath Tagore के द्वारा, वो हम लोग पढ़ेंगे, शुरू करेंगे। ठीक है? तो इस कविता को शुरू करने के पहले हम लोग थोड़ा Rabindranath Tagore के बारे में हम लोग जान लें। चलिए, यस, ये है बच्चों Rabindranath Tagore, जिनको 1913 में नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। गीतांजलि, इन्होंने एक बुक लिखा था गीतांजलि, उसमें एक नहीं दो नहीं बहुत सारे पोयम्स थे, कविता थे। उनमें से एक कविता जो अभी हम लोग पढ़ेंगे, where the mind is without fear, ये भी गीतांजलि बुक का ही एक पोयम है जो हम लोग अभी पढ़ने जा रहे हैं। और बच्चों, Rabindranath Tagore जी ने 1900 ईस्वी में ये पोयम को लिखा था, 1900 में, ठीक है। लेकिन ये पोयम उन्होंने फिर 1910 में बंगा-, बंगाली में लिखा, गॉट it. और फिर बंगाली में लिखने के बाद 1912 में, ठीक उसके दो साल के बाद उन्होंने उसको खुद से ही इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। और फिर उसके बाद 1913 में उसके लिए ही, उस गीतांजलि बुक के लिए ही उनको नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया। तो नोबेल प्राइज़ पाने वाले ये पहले ऐसे व्यक्ति थे जो एशिया कॉन्टिनेंट के थे, भारतवर्ष से थे पहले व्यक्ति। ओके, तो चलिए थोड़ा और इनके बारे में जान लें। Rabindranath Tagore, इनका जन्म हुआ था 7 मई 1861 में और इनका निधन हुआ था सेवेंथ अगस्त 1941। और इन्होंने शांति निकेतन की खोज की जो बोलेपुर में है, जो वेस्ट बंगाल, जहाँ which promoted ancient methods of teaching, जहाँ पर प्राचीन काल में जिस तरह से बच्चों को पढ़ाया जाता था एक गुरुकुल की तरह, उस तरह ही वहाँ पर पढ़ाया जाता है शांति निकेतन में। और ये गीतांजलि के अलावा इन्होंने और भी बहुत सारी रचनाएं इन्होंने लिखी हैं जो कुछ इस तरह है: Kabuliwala, post master, Gora are few of his famous works.
He won the Nobel Prize for Literature in 1913 for his collection of poems Gitanjali. Yes, collection of poems Gitanjali. Gitanjali ही इनका कलेक्शन ऑफ पोएम है जिसमें बहुत सारे पोएम हैं और वही पोएम को हम लोग अभी पढ़ेंगे बच्चों। कौन सा है? आपके बुक में है unit three B where the mind is without fear. चलिए हम लोग इस पोएम को पढ़ने के पहले कुछ जान लें। India is our country, Bharat हमारा देश है। And we all love our country, और हम सभी अपने देश से प्यार करते हैं। This poem has been composed by Rabindranath Tagore before India got freedom from the British rule. ये पोएम Rabindranath Tagore जी के द्वारा लिखी गई थी जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था। किससे आज़ाद नहीं हुआ था? अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद नहीं हुआ था। He prays to God for freedom. तो चूंकि उस समय हमारा देश एक गुलाम ही था, तो उन्होंने अपनी इस कविता में ईश्वर से आज़ादी के लिए प्रार्थना की है। Of the country from slavery, किस चीज़ से आज़ादी? गुलामी से आज़ादी। slavery यानी गुलामी, एज वेल एज superstition, और उसके साथ साथ superstition से भी आज़ादी के लिए। क्योंकि बच्चों प्राचीन काल से ही हमारे देश में अंधविश्वास चला आ रहा है, जो अभी भी कहीं ना कहीं है। अंधविश्वास क्या होता है बच्चों? अंधविश्वास जैसे कि मैं एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, ओके। जैसे आप कहीं जा रहे हैं और बिल्ली ने रास्ता काट दिया, और वो भी काली बिल्ली ने, तब तो आप कहीं जाएंगे ही नहीं। जाएंगे? नहीं जाएंगे। लेकिन ज़रा सोचिए कि बिल्ली के रास्ता काटने से या फिर आपके सामने से कोई एक बिल्ली क्रॉस कर गई तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। ये सब हमारी सोच में है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी ये चीज़ चली आ रही है। बिल्ली के रास्ता काटने से कुछ अशुभ होगा, लेकिन ये कुछ नहीं होगा। ये सब है superstition, अंधविश्वास, जिसका कोई कारण नहीं है कि ऐसा क्यों होगा। एंड बॉन्डेज। तो चलिए हम लोग इस पोएम को पढ़ते हैं। Where the mind is without fear and the head is held high, where knowledge is free, where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, where words come out from the depth of truth, where tireless striving stretches its arms towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit, where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my father, let my country awake. Rabindranath Tagore. इस ब्यूटीफुल छोटे से पोयम में जो कि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा फ्रेश है, कि यहाँ पर ये एक पोयम नहीं है बच्चों, ये एक प्रार्थना है। जब हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था उस समय इन्होंने, Rabindranath Tagore ने ईश्वर से प्रार्थना की थी हमारे देश की आज़ादी के लिए, हमारे देश के लोगों की आज़ादी के लिए कि वो लोग गुलाम हैं, superstition, ऑर्थोडॉक्स रीति रिवाज से जकड़े हुए हैं। उन सब चीज़ों से उन्होंने आज़ादी की मांग की थी ईश्वर से। ठीक है, तो हम लोग इसको स्टैंजा वाइज हम लोग पढ़ेंगे और समझेंगे। गॉट इट? चलिए। Where the mind is without fear and the head is held high, यानी यहाँ पर पोएट कह रहे हैं जहाँ हमारा मन किसी भी तरह से भयभीत ना हो, भयभीत यानी हमारा मन बिना डर के हो, and the head is held high, और हमारा सर सम्मान से ऊंचा हो, है ना। वेयर नॉलेज इज फ्री, जहाँ पर ज्ञान, शिक्षा फ्री हो, वो सबके लिए हो, सबके लिए एक समान हो। पहले, आज़ादी के पहले एंशिएंट टाइम में ऐसा होता था कि शिक्षा सबके लिए एक समान नहीं थी। जो नीची caste के जो लोगों के बच्चे होते थे उनको स्कूलों में जा कर के शिक्षा का अधिकार नहीं था, और यहाँ तक कि लड़कियों को भी शिक्षा का अधिकार नहीं था। इसलिए यहाँ पर पोएट ने, Rabindranath Tagore जी ने लिखा है where knowledge is free. Free मतलब यहाँ पर मुफ्त से नहीं है, फ्री मीन्स सबके लिए है, नॉलेज, ज्ञान, awareness. Okay. Where the world has not been broken up into fragments by narrow domestic walls, जहाँ, और ये ऐसा देश चाहते हैं जहाँ पर वर्ल्ड, जहाँ पर दुनिया टूटी हुई ना हो, broken up into fragments. Fragments यानी होता है कि पीसेस में, टुकड़ों में, और किन टुकड़ों में? By narrow domestic wall. Narrow it means सकरा, पतला, डोमेस्टिक घरेलू, वॉल्स दीवारें। तो यहाँ पर नैरो डोमेस्टिक वॉल्स का मीनिंग है कि जिस तरह से अभी कंट्री के बीच में एक बॉर्डर है, है ना? कंट्री, कंट्री का एक अपना सीमा है। फिर कंट्री के अंदर आइए तो स्टेट, स्टेट का भी अपना एक सीमा है। और स्टेट के अंदर भी जाति, धर्म और लैंग्वेज, ये सब चीज़ ना हमारे अ, अ, सोच की, हमारे अंदर की एक दीवार है जो हमें और फ्री होने से रोकती है कि नहीं वो तो उस caste का है, वो इस तरह का भाषा बोल रहा है। तो हम लोग भी, अ, इस, अ, डोमेस्टिक वॉल्स में हम लोग फंस करके रह जाते हैं, जिससे कि हमारे मन की आज़ादी नहीं हो पाती है। तो इसीलिए यहाँ पर पहले स्टैंजा में यहाँ पर देख रहे हैं कि Rabindranath Tagore ने ईश्वर से प्रार्थना की है कि वो एक ऐसा देश चाहते हैं जहाँ पर कोई किसी भी प्रकार का हमें डर नहीं हो, जहाँ पर हमें ज्ञान और, अ, शिक्षा सबके लिए एक समान हो, और जहाँ पर लोग जाति धर्म के नाम से टुकड़ों में बटे हुए ना हो। नेक्स्ट पढ़ते हैं, where words come out from the depth of truth. यहाँ पर सच्चाई की गहराई की बात की है इन्होंने। अब ये कह रहे हैं कि हम, हम एक ऐसा देश चाहते हैं जहाँ सबके मुँह से जो बोली निकले वो सच्चाई की गहराई से हो, यानी कि झूठ ना हो। झूठ का काम क्या होता है? लोगों को एक दूसरे से दूर करना, है ना। और झूठ से ही हम लोग सब टुकड़ों टुकड़ों में हम लोग बंट करके अलग-अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पर Rabindranath Tagore जी ने कहा है कि वैसा देश वो चाहते हैं जहाँ पर सबके मुँह से जो शब्द निकले वो सच्चाई की गहराई से हो, सच्चा हो। Where tireless striving stretches its arms towards perfection. Tireless, it means बिना थके, striving कोशिश करना, लगातार कोशिश करते रहना, स्ट्रेचेस यानी फैलाना, आर्म्स बाहें, टुवर्ड्स परफेक्शन यानी परिपक्वता की ओर, अ, की ओर, है ना, परफेक्ट जो कहीं से भी कुछ उसमें फॉल्ट ना हो। और वो ऐसा देश चाहते, अ, थे जहाँ के लोग बिना थके कंटिन्यूअस कोशिश करते रहे कि वो परफेक्शन की ओर आगे बढ़ते रहे। तो परफेक्शन की ओर कब, अ, हम सभी, हम लोग सभी कोई परफेक्शन की ओर कब हम लोग आगे हो पाएँगे? हम लोग तभी परफेक्शन की ओर आगे हो पाएँगे जब हम सभी अपना ये superstition, अंधविश्वास, रूढ़िवादी सोच, इन सबको हम लोग छोड़ दें, तभी हम लोग एक परफेक्शन की ओर, एक, अ, अच्छा प्यारा सा कंट्री हमारे सामने होगा। और यहाँ पर कह रहे हैं where the clear stream of reason has not lost its way. Clear stream यानी कि साफ स्वच्छ झरना, देखे हैं ना आप? हाँ, तो यहाँ पर क्लियर स्ट्रीम को इन्होंने क्या कहा है, हमारी थॉट को यहाँ पर साफ स्वच्छ झरना का तात्पर्य है हमारी सोच से, अच्छी सोच से। सिंपली ये जो स्ट्रीम होता है बच्चों, जो झरना होता है, क्या वो कहीं रुकता है? नहीं, वो बहता रहता है। तो जो चीज़ बहती है वो शुद्ध होती है, साफ होती है, है ना? तो बस यहाँ पर Rabindranath Tagore वही कहना चाह रहे हैं कि हमारा जो अच्छा सोच है वो एक साफ स्वच्छ झरने की तरह है, और वो भी किस चीज़ का सोच? रीज़न का सोच। रीज़न it means कि कारण। यहाँ पर है सिंपल शब्दों में है कि superstition, अंधविश्वास का ऑपोजिट है रीज़न, है ना, कारण। हम लोग जो अंधविश्वास हम लोग रखते हैं कि अरे कांच का गिलास टूट गया तो कुछ अशुभ होगा ही, हमारी दाईं आंख फड़फड़ा रही है तो कुछ अशुभ होगा। तो इसका कुछ कारण है क्या कि कांच का ग्लास जो टूटा तो अशुभ क्या होगा, कैसे होगा अशुभ? कुछ कुछ कारण है इसका? नहीं, किसी के पास भी इसका कुछ भी कारण नहीं है। इसका कारण पूछने से लोग यही कहते हैं कि हम अपने बड़ों से ये सुनते आए हैं कि कांच टूटने से कुछ अशुभ होता है, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं है बच्चों। तो इस जिस चीज़ का कुछ कारण है वही अच्छा सोच है, वही है यहाँ पर where the clear stream of reason has not lost its way. और यहाँ पर Rabindranath Tagore जी ने कहा है कि अच्छी सोच का जो बहाव है वो अपना रास्ता नहीं खोएं। रास्ता वो लोग कब खोएंगे? जब हम लोग superstition से बंधे रहेंगे, तब हम लोग अपना रास्ता खो देंगे, हम लोग आगे और बढ़ नहीं पाएंगे, एक जगह ही हम लोग संकुचित होकर के रुक जाएंगे। आखिरी पंक्तियों में यहाँ पर Rabindranath Tagore जी यहाँ पर कह रहे हैं कि into the dreary desert sand of dead habits. यहाँ पर डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान, मरुस्थल, जहाँ पर कोई भी रहना नहीं चाहता है, जहाँ पर की आबादी बहुत ही कम होती है, वहाँ पर पेड़ पौधे नहीं होते हैं, पानी मिलना भी बहुत मुश्किल होता है, तो लोग वैसी जगहों पर रहना ज़्यादातर पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पर dreary desert sand of dead habit, dead habit का डेड हैबिट यानी है कि जो आदतें हमारी जो डेड है, it means वही superstition, अंध अंधविश्वास, ऑर्थोडॉक्स सोच कि लड़कियों को पढ़ने देना नहीं चाहिए, लड़कियों का काम है कि वो घर में ही काम करें। ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम इंसानों को ईश्वर ने एक जैसे ही आकृति दी है और हम सबके लिए शिक्षा, हर काम हम लोगों के लिए एक समान है। तो यहाँ पर डेड हैबिट्स कहा गया है अंधविश्वास ऑर्थोडॉक्स को कि where the mind is led forward by thee, और एक ऐसे देश में वो रहना चाहते हैं, उन्होंने ऐसे देश की कामना की थी जहाँ पर सभी लोगों का मन ईश्वर के द्वारा ही नेतृत्व किया जाएगा। दी का अर्थ है यहाँ पर गॉड से, thee you, and into ever widening thought and action, और जो है कि एवर वाइडनिंग it means कि वो हमेशा वो आ, फैलते ही रहे, अच्छा रहे, एक जगह संकुचित होकर के छोटी सोच ना रखें, हमारे सोच को हमें बड़ा और अच्छा करना होगा। Into ever widening thought and action, thought it means कि हम लोग जो कुछ ह्यूमन वेलफेयर के लिए जो सोचते हैं कुछ अच्छा, सपोज हम लोगों ने साफ सफाई का अभियान जो हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जो चलाया जा रहा है, है ना, तो वो सोच, ठीक है, वो एक अच्छा सोच है और उस सोच को एक्शन में लाना है, यानी हम सभी लोगों को इसको करना है। That is ever widening action. और ये एवर वाइडनिंग सोच जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए हो, वो सोच एवर वाइडनिंग होगी और वो एक्शन भी एवर वाइडनिंग होगा। Got it? Into that heaven of freedom my father let my country awake. तो इस तरह का ही देश वो चाहते थे जिस देश को उन्होंने स्वर्ग कहा है कि वो जब हम लोग आज़ादी पाएंगे उस समय हमारा देश अगर इस तरह का होगा तो बिल्कुल वो स्वर्ग के जैसा होगा। और फिर उन्होंने अपने अंतिम पंक्तियों में प्रार्थना की है ईश्वर से कि my father let my country awake, कि फादर मेरे कंट्री को इस तरह से ही उठने के लिए शक्ति दे। By Rabindranath Tagore. Thank you students. तो इस कविता में हम लोगों ने यही हम लोगों ने सीखा कि किस तरह से आज़ादी के पहले Rabindranath Tagore ने कैसा हमारा देश होना चाहिए उसके कल्पना करते हुए उन्होंने एक कविता को लिखा है। लेकिन आज हम सभी एक आज़ाद भारत में रह रहे हैं, तो क्या उन्होंने जो सोचा क्या आज वैसा ही भारत है? आज हम लोग इन दोनों को कंपेयर करके देख सकते हैं, लेकिन आज भी कहीं ना कहीं हमारे मन में ये सुपरस्टिशियस वाला जो बॉन्डेज है, अंधविश्वास का जो ये सिंकड़ी है, ये है ही और इसे हमें तोड़ना है। अगर ये टूटेगा तो हमारा जीवन बिल्कुल स्वर्ग की तरह सुंदर होगा। Thank you बच्चों।